मुकेश मर्डर केस की बात है। कितने दिन निकल गए, ये बात दीपावली के दिन की रात की बात है। इतने दिनों के बाद आखिर मर्डरर पकड़ा नहीं गया, क्या वजह है? अगर जो कुछ भी है, देखिए प्रशासन की इसकी जिम्मेवारी लेनी होगी और इस पे जो कदम उठाने हैं, जैसे भी है, जहाँ तक मुझे जानकारी मिली, चार थाना इसके लिए लगे हुए हैं, डिप्टी एसपी इसके लिए अपॉइंटेड हैं। तो आखिर क्या वजह है कि अब तक कोई सुराग निकल नहीं पाया? आज बात करते हैं, खास बुलाया गया है ये बात के लिए, इस विषय पे बात करने के लिए रवि कुमार, जो उनके बड़े भाई हैं। रवि जी, क्या वजह है, क्यों आप बातचीत कहाँ कहाँ किए हैं, क्या क्या परेशानी आ रही है आपको?
सर <clears throat> सबसे पहले बात तो हमको एडिशनल जो एसपी हैं उनसे भी हम मेरी बात हुई और उनसे इस बारे में हम पूछे तो वो बोले कि काम हो रहा है, हम लोग लगे हुए हैं, चार थाना इसमें लगा हुआ है। लेकिन हम जानना चाहते हैं कि आज बीस बीस दिन के करीब हो गया मेरे भाई के मर्डर का और अभी तक अपराधी क्यों नहीं पकड़ा गया? प्रशासन काम कर रही है, मानते हैं, और हमको कोई रिजल्ट नहीं मिला तो हम क्या माने इसको? आखिर हत्यारा कौन है ये तो हम जानना चाहेंगे ना।
देखिए, कुछ बात होती है जैसे कि आ, कोई रंजिश पहले की, किसी तरह की कोई और दुश्मनी किसी बात के लेके आपके भाई के साथ, इस तरह की कोई वारदात अगर कोई बातचीत पहले की है तो वो अगर बताते हैं तो उससे एक सुराग मिलता है। तो क्या आपने इस तरह की बात बताई है?
देखिए, <clears throat> जब हम अपने भाई का बॉडी लेके मोतिहारी जब पहुँचे ना, तो प्रशासन हमसे बोली कि पोस्टमार्टम से पहले आपको एफआईआर करना होगा, तो किसी का नाम देना होगा। हमने बोला कि सर हम नहीं जानते हैं कि मेरे भाई का किसी से झगड़ा है और वो मामा के पास रहता था, बहुत पर्व त्यौहार कहीं घर पे आता था और मेरे जानकारी में कहीं कहीं लफड़ा नहीं था, कहीं झगड़ा नहीं था या कुछ नहीं जानते थे हम लोग कहीं उसके साथ ऐसा हो भी सकता है। तो हम किसका नाम दें? हमको तो कहीं कुछ क्लू भी नहीं लग रहा है कि हम नाम दे तो दे किसका। तो हमने अज्ञात पे केस किया। अब प्रशासन से हम जानना चाहते हैं प्रशासन क्या कर रही है जब तक अभी तक वो खूनी जो छीन छोड़ में कैसे क्या हुआ नहीं हुआ इसका।
जहाँ जहाँ पे ये स्पॉट पे जो डेड बॉडी मिली, वहाँ ये देखा गया कि इनके बॉडी में अ, कुछ पैसे भी पड़े हुए थे, पैसे भी सलामत हैं, उसके साथ में चेन पहने हुए थे वो भी सलामत है, अंगूठी भी सलामत है। तो ये वारदात इस स्तर पे आ रही है कि छीना झपटी का कोई मामला नहीं लग रहा है। आप क्या कहेंगे?
जी सर, छीना झपटी अगर आता तो सर उसके पैकेट से पैसा भी था, दो ढाई हज़ार तीन हज़ार जो भी पैसा था वो पैसा था, अंगूठी था सर।
और पर्स ले गया और मोबाइल ले गया। तो हमको नहीं लगता है कि अगर छीना झपटी वाला अगर हो कोई तो अंगूठी छोड़ दे या पैकेट में पैसा वो छोड़ दे, या छीना झपटी वाला चाकू और हथियार बंदूक लेके आता है ना, झट से मारेगा और भाग जाएगा। सबसे पहले तो छीना झपटी में खून ही बहुत कम होता है। अगर बाई the way होता भी है तो किसी को आधा घंटा उसके ऊपर चढ़ के उसके अंदर का जो फेफड़ा था वो सब फटा हुआ था। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आया है।
जो अ, कुछ बात आई कि जैसे रीढ़ की हड्डी भी टूटे हुए थे और हाथ भी फ्रैक्चर था, वो कौन सा हाथ फ्रैक्चर था और रीढ़ के?
जी जी। वो उसका दाहिना वाला हाथ फ्रैक्चर था, दाहिना वाला हाथ फ्रैक्चर था, अंगूठी पचका हुआ था। और जब पोस्टमार्टम करके जो डॉक्टर निकले हमको बताया थे कि ये सब भी टूटा हुआ है, यानी इसके ऊपर कूदा गया है। और छीना झपटी करने वाला उस तरह से उतना टाइम दे के मर्डर नहीं करेगा ना, उस तरह से नहीं। अगर कोई चाकू मारेगा या बंदूक से मार के लूट के भाग जाएगा। ये छीना झपटी का कोई केस ही नहीं है, इसमें कोई ना कोई है और बहुत साजिश के तहत उसकी हत्या की गई है। और मैं प्रशासन से यही जानना चाहूँगा कि हम बात होती है हमको उदय पासवान जी से, उनका तबीयत ख़राब है, आदापुर के जो संदीप कुमार हैं उनसे भी हमको बात होती है, बोलते हैं कि बाबू काम हम कर रहे हैं। कल हम अपने मंत्री जी से भी बात कराए, ये सब अथी डी एस पी साहब को, बोले कि हम लोग लगे हुए हैं, लेकिन कब तक लगे, हम कितना इंतज़ार करें, कब तक हमको इंसाफ मिलेगा, ये हम जानना चाहते हैं।
देखिए अ, आप चाह रहे हैं क्योंकि अब 20 दिन के लगभग हो गए हैं, ठीक है, मर्डर केस के लिए लगी हुई है, थाना भी लगी हुई है, डीएसपी साहब रक्सौल के लगे हुए हैं और आला अधिकारी डिप्टी एसपी भी इसके लिए लगे हुए हैं, फिर भी रिजल्ट नहीं निकल पा रहा है। इससे आपको क्या आश्वासन से आप संतुष्ट हैं?
नहीं सर, हम प्रशासन काम कर रही है इस चीज़ को हम मानते हैं, हमको पता है प्रशासन काम कर रही है, लेकिन हम जब तक कोई हमको रिजल्ट नहीं आएगा ना, हम संतुष्ट कैसे होंगे ये काम कर रही है। ये बात हम पता है प्रशासन काम कर रही है, हमको इस चीज़ का जानकारी है, लेकिन काम कर रही है तो क्या हुआ, कब तक इंतज़ार हम करें, ये ना हम जानना चाहते हैं।
ये बातें जो सामने आ रही है क्योंकि परेशानी हो रही है, आज इतने दिन होने के बाद भी जब तक इसका कोई ना कोई रिजल्ट आना चाहिए, जो इसके मर्डर केस में इन्वॉल्व हैं उनका नाम आना चाहिए सामने और ये जानकारी निकल के आनी चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे दिन बीतता है केस और कमज़ोर होता चला जाता है। ये जानकारी जुटाना जरूरी है, उन तथ्यों को जानना जरूरी है और पकड़ना जरूरी है जो भी इस मर्डर केस में इन्वॉल्व हैं। तमाम जानकारियों के साथ मैं नवीन गिरी, citynewsbihar से।